नमस्काल, योजने कीरे सोई में आपका सौगत है, आज मैं आपके लेकर आई हूँ शाही मलाई पनीर, इस डिश की ये खासित है कि इसमें बहुत कम मसाले यूज हुआ है, इसमें सारा फ्लेवर मेठी नाना और छोटी लाइची का है, जो कि इस डिश को बहुत टेस्टी बन के प्यास जिनको की पीसकर पेस्ट बनाये हुआ है, दो मीडियम साइज के टमाटर जिनको की पीसकर पेस्ट बनाये हुआ है, अब चलिए इसमें इसमें इस्तिमाल होने वाले मसालों के बारे में जान ले, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिरच, दस शाही मलाई पनीर का कोकिंग प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, तो ये डिश हम देसी घी में बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने 2 टेबल स्पून देसी घी लिया है, ये थोड़ा मैल्ट हो जाए, गी गरम हो गया है, अब इसमें मैं प्यास का पेस्ट डालूंगी, इसे थोड़ भूने के बाद अब मैं इसमें काजू का पेस्ट डाल रहे हैं, इसे भी थोड़े दिर भूनेंगे, थोड़ा सा कड़ाई में घी छोड़ने लगे, तब तक हम इसे भूनेंगे, ये काजू के भून जाने के बाद थोड़ा सा घी छूट गया है, अब इसमें मैं टेमाटर अब नमक डाल रही हूं, लाल मिर्च पाउडर और यह हमने जो दही फेटा था यह बीज में डाल देंगे और इसे थोड़ी देर तक भूनेंगे, अब यह जो मेथी दाना और लाइची का पौडर बनाया था इससे टाल देंगे, और इस ग्रेवी को थोड़ी देर तक कम से कम 5-5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनते रहेंगे, इससे मैंने इतना भूनाया कि देखे किनारों पर थो थोड़ा पतला करेंगे, क्योंकि काजू की ग्रेवी आप जब रख देते हैं तो रखके वह बहुत गाड़ी हो जाती है, तो थोड़ा सा इसको पतला ही रखिए, जिससे कि रखने के बाद बहुत गाड़ी ना हो, जड़ा सा पकाके, अब मैं इसमें क्रेम डालूंगी, यह सबजी थोड़ी सी रिच तो है, लेकिन आपको पसंद आए लगी, अब मैंने इस क्रेवी में सारे इंगिडेंट्स डाल दिये हैं, और उसके बाद 5-7 मिनिट मैंने इसको मीडियम फ्लेम पे पकाया है, अब देखिए अच्छी तरह से बॉइल हो चुकी है, और पक और इसे अच्छी तरह चलाकर, और दो मिनिट तक पकाएंगे, और बस फिर हम इसको गैस बंद कर देंगे, हमारी सबजी तियार है, अब इस चाही मलाई पनीर को आप गोटी के साथ, या नान के साथ खा सकते हैं, तो अब आब इसे बलाएए, खाएए, इंजॉएए कीजे प्रॉ़ जिए le गुपी है गोटी के एमारी से जह का ओरेऊ हैं, और आन के साथ उसको पह कि तो आथा खा हीज़ टेरा हैं, जा मढ़ बस्वाएं, प्रॉसशी का छूसरा ह।